नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel knowledge bongo में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि West Bengal student credit card apply करने के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। दोस्तों, वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में आपको कंप्लीट डिटेल्स में बताऊंगा कि आपको West Bengal student credit card apply करने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले यहाँ बोला गया colour photograph of the applicant. तो जो आपका फोटो रहेगा वो कलर होना चाहिए और जो फोटो रहेगा वो जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और जो फोटो का साइज रहेगा वो 50 केबी से 20 केबी के बीच में होना चाहिए। नंबर बी में बोला गया है colour photograph of the co applicant co borrower. Co borrower मतलब आप लोगों का जो गार्जियन है उनका फ़ोटो अपलोड करना है, वो फ़ोटो भी आपका जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और जो फॉर्मेट रहेगा उसका साइज रहेगा 50 केबी से 20 केबी के बीच में होना चाहिए। नंबर सी में बोला गया है सिग्नेचर ऑफ द स्टूडेंट. तो आपको अपना सिग्नेचर अपलोड करना है, वो भी जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और इसका साइज रहेगा 50 केबी से 10 केबी के बीच में, ठीक है। नंबर डी में बोला गया है को बोरोवर गार्जियन सिग्नेचर। तो यहाँ आपको गार्जियन का सिग्नेचर भी अपलोड करना है जेपीजी फॉर्मेट में और इसका जो साइज रहेगा वो 50 केबी से 10 केबी के बीच में रहेगा। इसके बाद यहाँ बोला गया है नंबर ई में स्टूडेंट आधार कार्ड, ठीक है, आपको आधार कार्ड भी अपलोड करना है और ये आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है और जो पीडीएफ का साइज रहेगा वो 400 केबी से 50 केबी के बीच में होना चाहिए, ठीक है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। इसके बाद यहाँ बोला गया है student class 10 board registration certificate. तो यहाँ देखिए आपको क्लास 10 का बोर्ड रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी अपलोड करना है, वो आपको पीडीएफ फॉर्मेट में करना है और जो पीडीएफ फॉर्मेट का साइज रहेगा वो 400 केबी से 50 केबी के बीच में होना चाहिए। इसके बाद यहाँ बोला गया है गार्जियन एड्रेस प्रूफ। तो आपका गार्जियन का एड्रेस प्रूफ का पीडीएफ फॉर्मेट में उसको अपलोड करना है और उसका जो साइज रहेगा 400 केबी से 50 केबी का बीच में होना चाहिए। इसके बाद यहाँ बोला गया है एडमिशन रिसिप्ट। तो आप लोग जो कोर्स कर रहे हैं उसका एडमिशन रिसिप्ट भी आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है और जो पीडीएफ का साइज रहेगा 400 केबी से 50 केबी के बीच में होना चाहिए। इसके बाद यहाँ बोला गया है number I student PAN card. तो अगर आपका पैन कार्ड है तो वो भी आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है और जो पीडीएफ का साइज रहेगा 400 केबी से 50 केबी के बीच में होना चाहिए। इसके बाद यहाँ बोला गया है गार्जियंस पैन कार्ड। तो आपको अपना गार्जियन का पैन कार्ड भी पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है। इसके बाद यहाँ बोला गया है relevant page of the brochure document detailing course fee tuition fee. तो आप लोग जो कोर्स कर रहे हैं उसका कोर्स का फ़ी और ट्यूशन फ़ी आपको पीडीएफ फॉर्मेट में बनाकर उसे अपलोड करना है और जो पीडीएफ का साइज रहेगा वो आपका 400 केबी एंड 50 केबी के बीच में रहना चाहिए, ठीक है। तो ये सभी डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है।
दोस्तों, अब मैं आपको बता रहा हूं कि आप लोग ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कौन सा वेबसाइट में कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए दो वेबसाइट दिया हुआ है, आप लोग इन दोनों वेबसाइट में से कोई एक वेबसाइट में जाकर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट डिटेल्स में बता दिया है कि West Bengal student credit card apply करने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। यदि आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो आप अपना क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या आप लोग मुझे Instagram में फॉलो करके वहां मैसेज कर सकते हैं। मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ Facebook और व्हाट्सएप में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।